Hello friends, PAWAN KITCHEN VLOGS में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं kakoda ki recipe. तो ये ककेड़ा हमारे राजस्थान में तो इनको ककेड़ा बोलते हैं, लेकिन बहुत से क्षेत्रों में अलग अलग नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि केकसा, कटोला। और तो आपके कौन से क्षेत्र में रहते हो और आपके क्या बोलते हैं ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी मतलब जैसे कि बोल सकते हैं कि ये बहुत औषधीय गुणों से भरपूर होती है और ये हमें सिर्फ मानसून के टाइम मतलब बारिश के टाइम में ही मिलेगा, क्योंकि हर टाइम पे ये नहीं मिलता है और ये बारिश के पानी से ही होता है। तो आप सोच सकते हैं कि इसमें कितने औषधीय गुण हैं। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट किया है, पहले धो लिया था और फिर उनको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अगर आप बड़े साइज़ के लाते तो उसमें थोड़ा बीज रहता है, तो बीज निकाल के ही कट कीजिएगा। और ये रेसिपी सबको पसंद आने वाली है। तो यहाँ पे मैंने पहले ही कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया था। साथ में मैंने इसमें डाला है एक बड़ा साइज, मतलब बड़ा जो चम्मच होता है वो तेल का भरकर मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप जो भी ऑयल खाते हो वो इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैंने इसमें डाला है एक चम्मच जीरा, उसको भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो अभी साथ में डाल देती हूँ मैं इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट, जो मैंने इस पर आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली है और छोटा सा एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और तीन से चार हरी मिर्ची, जिनको मैंने अच्छे से जो हमारे पत्थर वाला कूटने वाला होता है उसमें मैंने उसको क्रश कर लिया है। आप मिक्सी में ग्राइंड कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इनको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी और साथ में मैं इनको अच्छे से डाल दूँगी इसमें एक बड़े साइज़ का टमा ये है प्याज, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप करके पहले ही रख लिया था। तो इसको भी मैं अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के लिए रख दूँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मेरा प्याज हल्का हल्का ब्राउन हो चुका है, तो प्याज को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। उसके बाद मैंने पहले से ही एक मीडियम साइज़ का बड़े साइज़ का टमाटर को कट करके रख लिया है और पाउडर मसाले मैं आपको बाद में बता दूंगी, जैसे जैसे मतलब रेसिपी हम बनाते जाएंगे वैसे वैसे। तो प्याज मेरा अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो मैं इसमें डाल देती हूँ टमाटर। ये देखिए, तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा साइज़ का टमाटर लिया है और गैस को मैंने किया है मीडियम। तो थोड़ा पहले से इसको अच्छे से मिला लूँगी और फिर हम फुल गैस पे इसको पकाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने मिला दिया है टमाटर को। एकदम सिंपल रेसिपी है, आप कोई भी ये रेसिपी ट्राई कर सकता है और वीडियो को पूरा ज़रूर वॉच कीजिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने डाला है डेढ़ स्पून नमक, स्वाद के अनुसार नमक डाला है और आधा स्पून डाला मैंने हल्दी पाउडर और दो चम्मच भर के मैंने डाला यहाँ पे धनिया पाउडर और एक स्पून डाला मैंने मिर्ची पाउडर। तो अभी इसको मैं अच्छे से मिला दूंगी। अभी आप देख सकते हैं हल्का हल्का हमारा टमाटर भी सॉफ्ट होने लगा है।
तो एक हमें अच्छे सी ग्रेवी मतलब अच्छे सा पेस्ट तैयार कर लेंगे मसाले का। वैसे तो ये सब्ज़ी लगभग सूखी ही बनाई जाती है, लेकिन आप इसको झोल वाला भी ट्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए टमाटर हल्का हल्का हमारा सॉफ्ट हो चुका है, मसाले भी अच्छे से सब्जियों में मतलब गोट हो चुके हैं। तो मैंने गैस को फुली रखा है यहाँ पे और अभी देखिए इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है जैसे कि हमारी ग्रेवी अच्छे से रेडी हो जाए, क्योंकि ज़्यादातर हम लोग क्या करते हैं फुल गैस में अगर मसालों को पकाएंगे तो वो जल जाते हैं। तो थोड़ा सा पानी डालने से क्या होगा, ये अच्छा सा मतलब ग्रेवी तैयार हो जाएगा। तो मैंने इसको ढक्कन लगा के रख दिया है पाँच मिनट के लिए। अभी आप देख सकते हैं पूरा ऑयल छोड़ दिया सब्जी ने और पूरा मछल मसाला हमारा अच्छे से रेडी हो चुका है। तो मैं इसमें डाल दूँगी सारे जो ककड़े मैंने काट के रखे थे वही वाले, ये देखिए। तो इनको अच्छे से मिला दूँगी पहले। इसको मिलाना है और उसके बाद हम इसको पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगा के इसको पकाएंगे। बहुत सी सिंपल रेसिपी है लेकिन बहुत हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड्स, और जैसे मान सकते हैं कि औषधीय गुणों से भरपूर रेसिपी है ये। तो अभी मैंने इसको बीच में एक बार खोल के चेक किया है तो आप देख सकते हैं, लेकिन अभी तक हमारे ककड़े अच्छे से पके नहीं हैं। तो मैं इसे फिर से ढक्कन लगा के और फिर से तीन से चार मिनट के लिए मैं इसको फिर से पकाऊंगी। तो अभी आप चेक कर सकते हैं, देखिए तेल पूरा छोड़ दिया है और हमारे ककड़े हल्के हल्के सॉफ्ट भी हो चुके हैं। तो पहले हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं। गैस को मीडियम करके ही पकाइएगा फ्रेंड्स। अभी आप देख सकते हैं, मैं चेक करके बताती हूँ, मतलब थोड़ा सॉफ्ट हुआ है, पूरा अच्छे से नहीं पका है ये। इसको हमें अच्छे से सॉफ्ट करना है। तो फिर से मैं ढक्कन लगा दूँगी इसको और फिर से मैं पकाऊंगी इसको। तभी आप देख सकते हैं अच्छे से हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है और सब्ज़ी ने खुद ही अपने आप मतलब थोड़ा पानी मतलब छोड़ दिया है। तो मैं इसमें धनिया डाल दूंगी अच्छे से और इसको हम मिला देंगे धनिया को। वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें और स्किप कर करके मत देखिए फ्रेंड्स, पूरी सब्ज़ी आपको देखनी है तो आप पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा। ये देखिए हमारी ककेड़ा कटोला कुछ भी बोल सकते हैं आप इसको, इसकी सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है और एकदम सॉफ्ट रेसिपी बनी है। तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और ये सब्ज़ी ज़रूर रेसिपी ट्राई करके मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी है।